दोस्तों, आज फिर हम ऑप्शन की लाइव ट्रेडिंग देखने वाले हैं। हम ऑप्शन को बाय भी करेंगे और उसे सेल भी करेंगे। एक बार हम बैंक निफ्टी फ्यूचर का चार्ट देख लेते हैं। एक बार आप यहाँ देखेंगे मॉर्निंग से ही तीन मिनट का चार्ट लगा हुआ है। हम इसे पहले पाँच पंद्रह मिनट का कर लेते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं कि मार्केट टोटली बुलिश है और नीचे से स्टार्ट हुआ है और सीधा ही हाई पे हाई लगाता जा रहा है। ठीक है, एक बार हम इसका तीन मिनट का चार्ट देखते हैं। तीन मिनट पे आप देख सकते हैं कि अभी भी मार्केट ऊपर की तरफ है, अपना इनने हाई लगाया हुआ है। तो हम जो बाय करेंगे पैंतीस छः सौ का सी यहाँ बाय करके देखेंगे। अभी जो उसका प्राइस चल रहा है टू सिक्सटी सिक्स के आसपास चल रहा है और आप देखिए तो ये पीवट पॉइंट के ऊपर ये जा चुका है। तो हम पीवट पॉइंट के आसपास ही इसे बाय करेंगे। ओके, थोड़ा वेट करते हैं, देखते हैं कि थोड़ा नीचे आने दीजिए। तो अभी बैंक निफ्टी फ्यूचर जो पैंतीस छः सौ पचहत्तर के आसपास चल रहा है, आप यहाँ देख भी सकते हैं। तो टू फिफ्टी एट उसका प्राइस चल रहा है हमारा जो कॉल है पैंतीस छः सौ का। तो थोड़ा और नीचे आते हैं, वेट करते हैं। यहाँ देखिए इन्हें रेड कैंडल बनाई है, तो जैसे ही पिवट पॉइंट के आसपास आएगा हम यहाँ बाय कर लेंगे और हम एक स्ट्रिक्ट Stoploss भी इसमें लगाएंगे। तो 258, 259 चल रहा है, पैंतीस छः सौ का सी यहाँ हम बाय करके देखने वाले हैं। लाइव देखेंगे दोस्तों, बिल्कुल लाइव ट्रेडिंग करेंगे। जो भी प्रॉब्लम्स आती है सब कुछ देखने वाले हैं हम कि लाइव ट्रेडिंग में क्या-क्या इश्यूज आते हैं। तो इसे ओपन होने देते हैं। तो पैंतीस छः सौ साठ के आसपास यहाँ मार्केट हमारा आ चुका है। ये देखिए थोड़ा थोड़ा और धीरे आ रहा है ये, बस हम पीवट पॉइंट के आसपास ही इसे बाय कर लेंगे। तो चलिए हम इसे अब बाय ही करते हैं। ये हमने लगा दिया 25 क्वांटिटी, एक लॉट ही हम इसमें बाय करेंगे। 253, 250 के आसपास ही हम इसे बाय करेंगे। ठीक है, मार्केट प्राइस पे ही हम बाय करने वाले हैं, ऊपर नीचे एक दो पॉइंट हो जाएंगे। 253 आ गया, 251, 250, 248। चलिए दोस्तों इसे हम बाय ही कर लेते हैं, यही प्राइस ठीक है। 248, ओके, यहाँ हमने ऑर्डर लगाया, बाय कर दिया। तो ये हम देखें तो हमारा ये बाय हो चुका है 248 के प्राइस पे। ठीक है, तो अभी आप देखेंगे तो प्राइस इसका चल रहा है पैंतीस छः सौ का सी का 244 के आसपास यहाँ आ चुका है, 243 के आसपास। ठीक है, तो एक यहाँ पे आप यहाँ देख सकते हैं कि एक कैंडल जो बनी है नीचे की तरफ रेड बनी है, पिवट पॉइंट के आसपास ही अभी ये ट्रेड कर रहा है। तो हम थोड़ा वेट करते हैं, इसमें हम Stoploss भी लगाएंगे, देख लेते हैं मार्केट नीचे की तरफ जा रहा है या ऊपर की तरफ। अगर थोड़ा यहीं सस्टेन करता है तो हम इसमें जल्दी से Stoploss लगा लेते हैं। यहाँ देखिए आप 350 के आसपास का भी लॉस ये दिखा रहा है, वन लॉट है। तो थोड़ा रिस्क तो है क्योंकि हम हाई प्राइस पे एंट्री ले रहे हैं लगभग लगभग, पर हम पिवट पॉइंट के आसपास ले रहे हैं। कोई बात नहीं, अगर होगा भी तो हमारे Stoploss ही यहाँ हिट होगा। ओके, तो चलिए इसमें एसएल लगाते हैं। सबसे पहले एसएल लगाने के इस पर क्लिक करते हैं, स्क्वायर ऑफ पे जाएंगे।
पहले हम एक बार देख लेते हैं क्या प्राइस चल रहा है इसका। 240 के आसपास आ चुका है। ये देखिए नीचे ही लगभग, चलो ऊपर ग्रीन कैंडल बन रही है दोस्तों, कोई बात नहीं। आप यहाँ देख सकते हैं जो हम Stoploss लगाएंगे टू फोर टू जीरो वन के आसपास लगाएंगे। यहाँ आप नीचे जो दूसरा पिवट पॉइंट था एंड जो उसका बॉलिंजर बैंड का जो मीन है 201 के आसपास है, तो हम यहीं आसपास Stoploss लगाते हैं। हम 201 से नीचे का प्राइस लगाएंगे, 199 कर लेते हैं यहाँ ट्रिगर प्राइस एंड 198 ये कर लेते हैं। ओके, यहाँ हमने कर लिया, इसे सेल कर देते हैं। तो हमारा Stoploss लग चुका है यहाँ पर। यहाँ आप देख सकते हैं एसएल यहाँ हमारा लग चुका है, ट्रिगर पेंडिंग शो हो रहा है। एक बार हम इस पर क्लिक करके भी देखें तो आप यहाँ देख सकते हैं कि ट्रिगर प्राइस जो है यहाँ जो शो हो रहा है 199 का एसएल लिमिट हमारा यहाँ Stoploss यहाँ लगा हुआ है, एसएल लिमिट वाला। ओके, तो यहाँ हमने Stoploss भी लगा दिया। अगर मार्केट रिवर्स भी होता है तो हमें 50 पॉइंट से ज़्यादा का लॉस यहाँ नहीं होगा। आज हमने जो Stoploss थोड़ा बड़ा लगाया है क्योंकि मार्केट में वॉलेटिलिटी भी है, हाई प्राइस पर हम ट्रेड कर रहे हैं, तो मैं चाह रहा हूँ कि यहाँ 201 से नीचे अगर नहीं आएगा तो ये ऊपर जा सकता है। ठीक है, पिवट पॉइंट के आसपास भी है और उसका 20 एस एम में जो है बॉलिंजर बैंड का उसके आसपास है। कोई बात नहीं, अभी हम ऑन the cost आ चुके हैं। आप यहाँ देखिए ऑन कॉस्ट पे हम आ चुके हैं। वेट करेंगे दोस्तों, मार्केट को ऊपर ही जाना है, धीरे धीरे ऊपर ही जा रहा है। तो हमारा यहाँ 50 पॉइंट का एसएल यहाँ लगा हुआ है। तो 50 पॉइंट के हिसाब से जो हमें मैक्सिमम लॉस होगा अगर हमारा Stoploss हिट हो जाता है तो बारह सौ पचास रुपये का हमें यहाँ लॉस होने वाला है, क्योंकि एक लॉट है और 50 के हिसाब से बारह सौ पचास रुपये यहाँ बैठते हैं। तो मैक्सिमम रिस्क यहाँ बारह सौ पचास रुपये का है अगर रिवर्स होता है ट्रेड तो। ठीक है, अभी फ़िलहाल हम ऑन कॉस्ट हैं, देखते हैं क्या होता है। मार्केट अगर ऊपर जाता है तो हमें प्रॉफिट होगा। चलो थोड़ा वेट करते हैं, फिर आते हैं। तो दोस्तों अब यहाँ आप देखेंगे तो मार्केट नीचे आके थोड़ा सा रिवर्स हुआ है। अभी जो तैंतीस छः सौ का कॉल है वो 222 के आसपास यहाँ चल रहा है। एक बार हम देखते हैं चार्ट को भी कि क्या हुआ है। पहले पोजीशन देखते हैं। तो आप यहाँ देखिए हमारी पोजीशन अभी लॉस यहाँ शो कर रही है, छः सौ बासठ, छः साढ़े छः सौ के आसपास हमें यहाँ लॉस हो रहा है। कोई नहीं, हम अभी अपने ट्रेड में ही हैं। अभी हमारा Stoploss लगा हुआ है, Stoploss हमने यहाँ लगाया हुआ है। एक बार हम चार्ट देखते हैं। चार्ट में आप देख सकते हैं कि ये देखिए मार्केट नीचे की तरफ आया और अगर दोस्तों यहाँ देखें तो ये देखिए इनने ट्वेंटी एस एम ए को यहाँ टच किया हुआ है बॉलिंजर बैंड के। तो एक बार हम पैंतीस छः सौ का सी का चार्ट देखते हैं यहाँ पर तीन मिनट का एक्चुअल पता चलेगा प्राइस कितना नीचे आया था। तो दोस्तों अगर आप यहाँ देखें तो जो प्राइस सीधा पिवट पॉइंट से टच होके यहाँ गया है। दो सौ चार रुपये पे इसने टच किया, उसके बाद ये जस्ट रिवर्स हुआ है। अगर हम देखें ढंग से, आप यहाँ देख रहे हैं, यहाँ पर 204 के आसपास प्राइस आया था, वो जस्ट यहाँ से रिवर्स हो गया। हमारा जो स्टॉपलॉस यहाँ लगा है 199 के आसपास लगा है। तो दोस्तों देखते हैं क्या होता है, हमारा स्टॉपलॉस हिट होता है या हम अगर मार्केट ऊपर जाता है तो हम प्रॉफिट में आ जाएंगे अपनी पोजीशन में। फ़िलहाल के लिए अभी प्राइस जो चल रहा है 225 के आसपास यहाँ चल रहा है, तैंतीस छः सौ का सी का। तो दोस्तों मार्केट में अप एंड डाउन्स होते रहते हैं, अप एंड डाउन्स होते रहेंगे। तो अभी ट्रिगर पेंडिंग हमारा एक 199 पे ही था, जहाँ से ये रिवर्स हुआ है। एसएल हमारा स्टिक लगा हुआ है, कोई बात नहीं, ऊपर नीचे होता रहेगा, या तो स्टॉपलॉस हिट होगा या हम प्रॉफिट में आएंगे। तो दोस्तों थोड़ा सा वेट और करते हैं, क्या होता है आगे हम देखेंगे। तो दोस्तों हम आ चुके हैं यहाँ, आप देखें तो हमारा स्टॉपलॉस हिट यहाँ हो चुका है, एसएल हिट हो गया है दोस्तों हमारा। पैंतीस छः सौ का सी, जिसका भी प्राइस 166 के आसपास यहाँ चल रहा है। आप यहाँ देखें तो हमारा जो पोजीशन बाइंग हुई थी 248 पे हुई थी, 199 पर हमारा स्टॉपलॉस यहाँ हिट हो गया। उसके बाद दोबारा से हमने यहाँ अपनी पोजीशन बनाई है। इस बार हमने पैंतीस पाँच सौ का सी हमने बाई किया है 203 के प्राइस पे, ठीक है। और हमने इसमें स्टॉपलॉस लगाया हुआ है 20 पॉइंट के आसपास का, 180 का हमने इसमें स्टॉपलॉस लगाया है। इस बार हमने कम प्राइस का ही इसमें स्टॉपलॉस लगाया है, पिछली बार हमने रिस्क थोड़ा ज़्यादा लिया था, तो इस बार हमने नीचे की साइड का बाय किया है। अभी पैंतीस पाँच सौ के आसपास ही प्राइस चल रहा है, तो हमने पैंतीस पाँच सौ के आसपास की ही कॉल हमने बाइंग की है, ठीक है। तो एक बार हम चार्ट देख लेते हैं दोस्तों। आप यहाँ देखें ऊपर से चार्ट जस्ट नीचे आया और ये अपने वी वेब पे जस्ट टच किया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एसएल यहाँ होने के बाद ये वी वेब पे टच कर रहा था। रेड कलर की जो लाइन है वो हमारी वी वेब की लाइन है। तो हम मैंने तब वहाँ पर अपना ट्रेड यहाँ बाय किया, पैंतीस पाँच सौ का सी हमने यहाँ बाय कर लिया। देखते हैं ये हमारा ट्रेड चलता है या नहीं, या हमारा स्टॉपलॉस यहाँ हिट होगा। तो कोई नहीं दोस्तों, थोड़ा तो रिस्क लेना ही है, बट मैं फुल बुलिश हूँ यहाँ पर, मार्केट ऊपर ही जाएगा, इसलिए मैं कॉल साइड में ही आज ट्रेडिंग कर रहा हूँ। तो आप देखिए अभी थोड़ा सा प्रॉफिट यहाँ शो हो रहा है, देखते हैं क्या होता है। तो दोस्तों अगर हम देखें तो आप यहाँ देख सकते हैं दो कैंडल ने ऊपर की तरफ बनाई है। पैंतीस पाँच सौ का पी सी हमने बाई किया हुआ था, तो अभी जस्ट हम थोड़ा प्रॉफिट में आ चुके हैं। लगभग लगभग हम अपने कोस्ट पे आ चुके हैं। जो हमें लॉस हो रहा था वो अब ना के बराबर हमें यहाँ लॉस हो रहा है। हमें 40 पॉइंट्स के आसपास का हमें प्रॉफिट यहाँ शो हो रहा है, जो हमने पैंतीस पाँच सौ का सी यहाँ बाई किया था, क्योंकि हमने ये बाई किया था अपने वी वेब के आसपास, ठीक है। तो हमारा हम एक काम करते हैं, अपने ट्रिगर जो पेंडिंग है एस एल है उसे मॉडिफाई कर लेते हैं और ऊपर की तरफ ले आते हैं। अगर जस्ट रिवर्स हुआ तो हमें लॉस ना हो। तो 181 है तो हम इसे थोड़ा सा ऊपर ले आते हैं, 191 हम यहाँ कर लेते हैं, उसे 190 कर लेते हैं, ठीक है। 10 पॉइंट हम ऊपर ले आए हैं, तो हमारा जो स्टॉपलॉस है खाली अब 10 पॉइंट का ही यहाँ रह गया है।
ठीक है, धीरे धीरे जैसे मार्केट ऊपर आता रहेगा तो हम अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करके ऊपर ले आएंगे। तो दोस्तों आज जो हम प्रॉफिट बुक करेंगे थोड़ा ज़्यादा प्रॉफिट हम बुक करना चाहते हैं, क्योंकि जो हमारा पहला 50 पॉइंट का स्टॉप लॉस था तो हम कम से कम 100 पॉइंट पर अपना टारगेट रखते हैं, बट हमारा स्टॉप लॉस यहाँ हिट हो गया। तो एक बार हम दोबारा से चार्ट देखते हैं। देखिए दोस्तों ये मार्केट ऊपर की तरफ ही जा रहा है, तो जितना ऊपर जाएगा हमें प्रॉफिट भी उतना बढ़ता जाएगा। तो मार्केट में अप एंड डाउन मिलते रहेंगे, मार्केट ऊपर भी जाएगा नीचे भी जाएगा। 5 मिनट का चार्ट देखते हैं एक बार। तो देखिए अभी ट्वेंटी एस एम ए के आसपास ये टच कर रहा है वी वैप के उसके बॉलिंजर बैंड के, तो इसके ऊपर निकलेगा तो हम और बुलिश यहाँ होने वाले हैं। ठीक है, 237 के आसपास यहाँ चल रहा है, तो वेट करते हैं क्या होता है आगे देखेंगे। तो दोस्तों हम यहाँ आ चुके हैं दोबारा से। तो आप यहाँ देखिए तो जो हमने पैंतीस पाँच सौ का सी बाई किया है उसका प्राइस यहाँ बढ़ चुका है, पैंतीस छः सौ सैंतीस के आसपास बैंक निफ्टी फ्यूचर अभी ट्रेड कर रहा है। तो चार्ट एक बार देख लेते हैं। तो आप यहाँ देखिए एक बिग कैंडल यहाँ ऊपर गई है, ट्वेंटी एस एम ए के जस्ट ऊपर इसने एक लंबी सी कैंडल यहाँ बना दी है। और जो पैंतीस पाँच सौ का सी है उसका जो कि प्राइस बढ़ के अभी तैंतीस तेईस सौ अस्सी रुपये यहाँ दिखा रहा है। लगभग लगभग हम हंड्रेड पॉइंट के प्रॉफिट में आ चुके हैं। एसएल जो था हमारा हम उसे थोड़ा मॉडिफाई कर लेते हैं, ऊपर की तरफ ले आते हैं, ताकि अगर हमें रिवर्स भी हो जाए, मार्केट कभी भी रिवर्स हो सकता है दोस्तों, हमेशा प्रॉफिट को बुक करते रहना चाहिए या ट्रेल करते रहना चाहिए। तो हम इसे और ट्रेल करके प्रॉफिट में ले आते हैं फ़िलहाल के लिए। ठीक है, तो ट्रेल कर लेते हैं 190 से। तो 190 से हम ट्रेल करके इसे लेके आते हैं। पहले हम इसे मॉडिफाई करते हैं, मॉडिफाई पे क्लिक करते हैं तो हम इसे ले आते हैं। जैसे 295 अभी प्राइस चल रहा है तो हम इसे 240 रख देते हैं, एटलीस्ट 50 से 60 पॉइंट्स का हम गैप रखेंगे यहाँ पर। तो अब हम यहाँ अगर हमारा स्टॉप लॉस हिट भी होता है तो हम प्रॉफिट में ही यहाँ जाने वाले हैं, हम लॉस लेके नहीं जाने वाले। तो 240 कर देते हैं, 239 यहाँ हम कर लेते हैं, इसे सेल कर देते हैं। ओके, तो ये हमारा स्टॉप लॉस मॉडिफाई करके ऊपर आ चुका है। अभी देखिए 2300 का प्रॉफिट दिखा रहा था, थोड़ा कम हो गया, मार्केट थोड़ा नीचे आ रहा है। तो दोस्तों थोड़ा ऊपर अप एंड डाउन होते रहेंगे, पर आपका कन्विक्शन अगर पॉजिटिव है तो पॉजिटिव रखना। हो सकता है हमारा स्टॉप लॉस हिट हो जाए, कोई बात नहीं, पर अगर हमें प्रॉफिट हुआ तो प्रॉफिट भी हमें काफ़ी बड़ा यहाँ होने वाला है। एटलीस्ट डबल स्टॉप लॉस का डबल हमें यहाँ प्रॉफिट ज़रूर होना चाहिए। रिस्क एंड रिवार्ड्स के साथ हमें ट्रेडिंग करनी चाहिए, डिसिप्लिन के साथ करनी चाहिए। तो एक बार हम देखें, इसका चार्ट देखते हैं पैंतीस पाँच सौ का सी का। हम यहाँ स्टॉप लॉस अगर देखें तो देखिए यहाँ अभी थोड़ा नीचे है, तो हम 260, 275 यहाँ चल रहा है, 278 है। यहाँ देखें जो वी वैप है हमारा, ये हमारा 240 के आसपास है। ठीक है, तो हम वी वैप के आसपास ही हम अपना स्टॉप लॉस रखते हैं। थोड़ा हमने ज़्यादा रख दिया है तो हम वी वैप के नीचे रख देते हैं, थोड़ा मॉडिफाई कर लेते हैं स्टॉप लॉस को, क्योंकि 240 के आसपास है तो हम 229 यहाँ रख देते हैं।
ये हमने रख दिया two two nine, two three one था शायद, वो सही से दिख नहीं रहा था यहाँ, तो कोई नहीं। तो हमने यहाँ मॉडिफाई करके अपने Stoploss को टू थर्टी के आसपास यहाँ रख दिया है। तो दोस्तों थोड़ा वेट करते हैं, फिर आते हैं, देखते हैं क्या होता है। तो फिलहाल के लिए मार्केट यहीं ट्रेड कर रहा है पैंतीस छः सौ के आसपास, छः सौ चालीस। तो जो हमारा पैंतीस पाँच सौ का सी है टू एट्टी एट के आसपास चल रहा है। अभी थोड़ा हमारा प्रॉफिट भी दो हज़ार के आसपास यहाँ शो हो रहा है। अगर हम लॉस हटा दें तो लगभग लगभग हज़ार रुपये का यहाँ प्रॉफिट शो हो रहा है। तो कोई नहीं दोस्तों, वेट करना है, लंबे प्रॉफिट के लिए हम यहाँ वेट करेंगे। अगर Stoploss हिट होता है तो कोई बात नहीं, क्योंकि हमें इसमें इस सेकेंड ट्रेड में लॉस नहीं होने वाला, हम थोड़ा प्रॉफिट यहाँ लेके ज़रूर जाएंगे। अप एंड डाउन से हमें नहीं डरना, हमारा कन्विक्शन पॉजिटिव साइड ही है, ठीक है। तो फिलहाल थोड़ा वेट करते हैं दोस्तों, फिर आते हैं अभी। तो दोस्तों हम यहाँ आ चुके हैं, आप यहाँ देखिए तो हमारा जो Stoploss यहाँ लगा हुआ था वो यहाँ हिट हो चुका है। जो हमें दो हज़ार के आसपास का प्रॉफिट शो हो रहा था, खाली हमें छः सौ के आसपास का यहाँ प्रॉफिट शो हो रहा है। टू फोर्टी फोर के आसपास यहाँ भी जस्ट ये ट्रेड कर रहा है पैंतीस पाँच सौ का सी। टू फोर्टी जस्ट ओपन होने वाला है, तीन मिनट का चार्ट देखते हैं एक बार। तो दोस्तों चार्ट ओपन हो चुका है, आप यहाँ देखिए मार्केट नीचे आया था, उसके बाद इसने हमारे Stoploss हिट किया, बहुत नीचे चला गया था, टू हंड्रेड के आसपास चला गया था। अभी ये थोड़ा ऊपर आ चुका है, हम काफ़ी देर बाद रिकॉर्ड कर रहे हैं इसे। तो टू फोर्टी फोर के आसपास अभी प्राइस यहाँ ट्रेड कर रहा है पैंतीस पाँच सौ का सी, ठीक है। तो यहाँ हमारा सेकंड Stoploss भी यहाँ लग चुका है, बट इस बार हमने लॉस नहीं लिया है, कुछ हमें प्रॉफिट यहाँ मिला है छः सौ रुपये का। तो ओवरऑल हम छः सौ रुपये के लॉस में अभी फ़िलहाल हैं। तो दोस्तों कोई बात नहीं, जो लॉस है वो भी रिकवर हो जाएगा। अगर छोटे Stoploss रहेंगे तो हमारे लॉस रहेंगे तो रिकवर भी जल्दी हो जाते हैं। तो दोस्तों हमेशा लॉस को बड़ा नहीं रखना है, प्रॉफिट को बड़ा रखना है और लॉस को हमेशा छोटा रखना है। तो दोस्तों देखते हैं अगर कोई प्रॉफिट कोई ट्रेड मिलता है तो हम फिर से आएंगे, ठीक है। तो दोस्तों हम दोबारा से यहाँ आ चुके हैं, आप यहाँ देखें तो जो मार्केट जो पैंतीस पाँच सौ के आसपास पहुँच गया था, अभी अपने हाई पे यहाँ ट्रेड कर रहा है। पैंतीस सात सौ का इसने जो अपना हाई था वो ब्रेक जस्ट अभी किया है, पैंतीस सात सौ छः के पे अभी ट्रेड कर रहा है। तो दोस्तों हमने यहाँ अपनी एक पोजीशन बना ली है, पैंतीस पाँच सौ के सी में हमने दोबारा से एंट्री करी है। जब इसने अपना हाई ब्रेक किया जस्ट उसके पास ही हमने यहाँ ट्रेड ले लिया था, उससे पहले ही हमने ले लिया था। तो हमने यहाँ जो ट्रेड लिया था ये पैंतीस पाँच सौ का सी, वो टू टू सिक्स के आसपास हमने यहाँ बाइंग करी है। अभी जो फिलहाल ट्रेड कर रहा है ये तीन सौ रुपये के आसपास यहाँ ट्रेड कर रहा है। एक बार हम देख लेते हैं, पहले हम Stoploss को मॉडिफाई कर लेते हैं।
ये हमने Stoploss काफ़ी नीचे लगाया था 240 के आसपास, तो हम इसे 260 ले आते हैं। एक बार मैं ऑलरेडी इसे ट्रेल कर चुका हूँ, तो 260, 259 यहाँ कर लेते हैं। 260 पे हम ट्रेल करके ऊपर ले आए हैं। तो हमने दो सौ छब्बीस रुपये की हमारी यहाँ बाइंग है और अभी फ़िलहाल ये 316 पे ट्रेड कर रहा है। ठीक है, लगभग लगभग हमारे यहाँ पर दोस्तों यहाँ देखिए तो 100 पॉइंट से ज़्यादा का अभी हमारा प्रॉफिट शो हो रहा है। पैंतीस सात सौ चालीस के आसपास ये मार्केट ट्रेड कर रहा है बैंक निफ्टी फ्यूचर। तैंतीस सौ रुपये का हमें यहाँ प्रॉफिट शो हो रहा है उसी कॉल में, जिसमें हमें थोड़ा लॉस हो गया था। लॉस क्या, हमारा Stoploss हिट हो गया था, पर हम प्रॉफिट में थे छः सौ रुपये के। तो अभी 330 के आसपास ये जस्ट ट्रेड कर रहा है। हम इसे और ऊपर ले आते हैं, 260 से हम इसे और ऊपर ले आते हैं अपने Stoploss को। 270 इसे हम कर लेते हैं। ठीक है, धीरे धीरे ऊपर ले आते आते हैं तो हम इसे सेल कर देते हैं। तो जैसे जैसे हमें प्रॉफिट बढ़ता रहेगा हम थोड़ा थोड़ा ऊपर से लेते आएंगे। अभी सत्रह सौ रुपये का हमें प्रॉफिट यहाँ शो हो रहा है। अभी मार्केट जस्ट वहीं ट्रेड कर रहा है दोस्तों। दोस्तों मार्केट में अप एंड डाउन आने ही हैं, ऐसा कुछ नहीं है। तो अब मुझे लॉस नहीं होने का, क्योंकि अगर मार्केट मेरा Stoploss भी हिट कर देता है तो फ़िलहाल के लिए मैं ऑन कॉस्ट यहाँ निकल जाऊँगा, मुझे आज लॉस नहीं होने का, क्योंकि मार्केट लगभग टू थर्टी फोर यहाँ टाइम हो चुका है, ढाई बजे से ज़्यादा बज चुके हैं। तो अब मैं लॉस यहाँ नहीं लेने वाला। देखिए मार्केट जस्ट ऊपर निकल चुका, अपने हाई को तोड़कर ब्रेक कर चुका है। चौंतीस सौ रुपये का प्रॉफिट हमें शो हो रहा है यहाँ पर। तो पैंतीस सात सौ साठ ये फिर से अपना हाई ब्रेक कर चुका है दोस्तों। और इसे ट्रेल करके ऊपर ले आते हैं हम अपने Trailing stoploss को। अब कैसे हम 270 से 290 कर देते हैं यहाँ पर। ठीक है, तो 290 मैंने कर दिया है। तो दोस्तों यहाँ देखें तो बैंक निफ्टी जो है पैंतीस सात सौ पचास के पास ही यहाँ ट्रेड कर रहा है। मार्केट बहुत देर से यहीं पे ट्रेड कर रहा है। जो दो तीसरी कैंडल देखो आप, ये रेड कैंडल बन रही है। तो फिलहाल के लिए जो अभी ये तीन सौ, साढ़े तीन सौ के आसपास यहाँ प्राइस पहुँच चुका था, अभी जस्ट नीचे की तरफ आ रहा है। तो दोस्तों जो हमारा प्रॉफिट है वो माइनस की तरफ जा रहा है और टाइम भी यहाँ लगभग पौने तीन बज चुके हैं, दो बजकर पैंतालीस मिनट यहाँ होने वाले हैं। तो हम अपने प्रॉफिट को जाने नहीं देंगे, हम एटलीस्ट यहाँ बुक करते चलेंगे। अगर ये ज़्यादा नीचे जाता है, थोड़ा वेट करते हैं क्या होता है। जो पैंतीस सौ रुपये का प्रॉफिट यहाँ शो हो रहा था, अब ये तीन हज़ार के पास आ, आ चुका है। तो दोस्तों डरना नहीं है, अगर आता है, अगर आपको लग रहा है कि मुझे बुक कर लेना है तो बुक कर लीजिए, क्योंकि एक लॉट के साथ ही हम ज़्यादा रिस्क ले सकते हैं, क्योंकि अगर यहाँ क्वांटिटी ज़्यादा होगी तो यहाँ हम इतना रिस्क नहीं ले पाएंगे। आप यहाँ देख सकते हैं तीन सौ छप्पन रुपये का इसने यहाँ हाई लगाया है। फ़िलहाल के लिए अभी जो मार्केट का प्राइस चल रहा है थ्री थ्री सेवन यहाँ चल रहा है पैंतीस पाँच सौ की कॉल का।
ठीक है, पैंतीस सात सौ पचास पे फिर से मार्केट आ चुका है। बैंक निफ्टी फ्यूचर थ्री फोर्टी पे अभी ट्रेड कर रहा है पैंतीस पाँच सौ का सी। तो हमेशा छोटी क्वांटिटी में है तो इसलिए हम रिस्क भी ले रहे हैं। हम अगर यहाँ रिस्क ले रहे हैं तो छोटे स्टॉप लॉस रहेंगे और बिग बड़े बड़े हमारे प्रॉफिट आज यहाँ होने वाले हैं, क्योंकि ये मार्केट ट्रेंडिंग है, हम बुलिश है, तो अगर ट्रेंडिंग रहा तो हमें प्रॉफिट भी यहाँ लंबे होने वाले हैं। पर मार्केट क्लोजिंग का टाइम आ गया तो हम जल्दी ही प्रॉफिट यहाँ बुक करने वाले हैं। तो देखिए पैंतीस पाँच सौ का सी अभी थ्री थर्टी के आसपास था, अभी तीन सौ पच्चीस, तो मार्केट जस्ट नीचे की तरफ आ रहा है, मूवमेंट इसकी काफ़ी नीचे की तरफ हो रही है। ये अपना हाई लगा चुका है, उससे फिर ये नीचे आ रहा है, पैंतीस सात सौ तीस यहाँ आ चुका है। ये देखिए इसने चार कैंडल ही सीधी सीधी डाउन बना दी हैं। तो हो सकता है कि हमारा ये जो प्रॉफिट है वो निकल जाए, तो हम एक काम करते हैं, जल्दी ही हम इसे एग्जिट करने वाले हैं। एग्जिट कर लेते हैं, जो भी प्रॉफिट हम बुक करते हैं, अगर हमें और सही ट्रेड मिलेगा तो नेक्स्ट हम लेंगे। वैसे आज के लिए इतना ही है, क्योंकि इससे ज़्यादा टाइम भी नहीं बचा और हम अगर ज़्यादा इसमें ट्रेड लेंगे तो हो सकता है हम लॉस में इसे कन्वर्ट कर दें, तो इसलिए हम इसमें अब नेक्स्ट ट्रेड नहीं लेने वाले, इसे ही हम जल्दी से बुक कर लेंगे। तो पैंतीस सात सौ बत्तीस ही चल रहा है, तो अपनी साइकोलॉजी पे मेंटेन रखना है, देखना है। अगर कन्विक्शन पॉजिटिव है तो वेट करना है, क्योंकि मार्केट सीधा ऊपर नहीं जाता, थोड़ा नीचे आता है, फिर उसके बाद दोबारा से ऊपर जाता है, सस्टेन करता है थोड़ा टाइम। अभी आप देखिए तो पांचवी कैंडल हमारी ये बुलिश बन रही है, तीन सौ छत्तीस, यहाँ पैंतीस पाँच सौ का सी यहाँ आ चुका है। काफ़ी लंबी वीडियो हो चुका है, तो चलिए दोस्तों ऐसे एग्जिट करते हैं। तैंतीस सौ रुपये का प्रॉफिट यहाँ शो हो रहा है। चलिए जो एग्जिट कर ही लेते हैं, वरना काफ़ी लंबी वीडियो हो जाएगी। प्रॉफिट भी बुक कर लेना चाहिए। तो यहाँ चलते हैं, ट्रिगर पेंडिंग जो है इसमें जाते हैं, इसे हम मॉडिफाई करेंगे। तो लगभग लगभग ये देखिए मार्केट कर लेते हैं और रिव्यू ऑर्डर इसे हम कर लेते हैं। दो सौ छब्बीस की हमारी बाइंग प्राइस थी इसकी और तीन सौ तीस पे हमारा ये एग्जिट हुआ है। लगभग लगभग हमने इसमें हंड्रेड पॉइंट से ज़्यादा हमने इसमें सेव किया है। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, डन फॉर द डे. दोस्तों अगर देखें तो हमारे यहाँ दो स्टॉप लॉस यहाँ हिट हुए हैं और तीसरे में हमें यहाँ प्रॉफिट हुआ है। बेसिकली हमारा एक में लॉस हुआ है, दूसरे में हमें छः सौ का प्रॉफिट हुआ था और तीसरे में हमने हंड्रेड पॉइंट के आसपास का प्रॉफिट यहाँ सेव किया है। तो ओवरऑल देखें तो हमें यहाँ पंद्रह सौ रुपये के प्रॉफिट में है, क्योंकि हमारा सोलह सौ रुपये का यहाँ लॉस शो हो रहा है और बत्तीस रुपये का यहाँ प्रॉफिट है। तो ओवरऑल हमें पंद्रह सौ रुपये का आज यहाँ प्रॉफिट हो रहा है और हमारे ट्रेड्स भी यहाँ काफ़ी कम हुए हैं, ज़्यादा ट्रेड्स हमने आज नहीं लिए हैं। तो दोस्तों यही करना है, जो लॉसेस हैं वो छोटे रखने हैं, प्रॉफिट्स हमें बड़े रखने हैं, क्योंकि हम एक लॉट में ही रिस्क ले सकते हैं, क्योंकि अगर हमारी क्वांटिटी ज़्यादा होगी तो हम इसे मैनेज नहीं कर पाएंगे। हमें अपने एक लॉट के साथ अपनी मेंटेलिटी को मेंटेन करना है, कन्विक्शन रखना है, तभी जाके हम अच्छे ट्रेडर बन सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, आगे मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। आज के लिए धन्यवाद।